हेलो फ्रेंड्स तो ये है सीरिस का सिक्स पार्ट इसके बाकी पार्ट की लिंक भी आपको डिस्किप्शन में मिल जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो लास पार्ट में हमने देखा कि मुबाई को पकड़ने कुछ लोग जंगल में आते हैं और उनके और लीन के बीच फाइट होने लगती है इस फाइट में लीन की फायर पील क्रश हो जाती है लेकिन सिस्टम उसके डिफेंस मेकेनिजम को एक्टिवेट कर देता है फिर हम ए फाइटर्स का लीडर उससे लड़ने को तयार हो जाता है लेकिन उसे लिन से ऐसी अटैक की बिल्कुल उमीद नहीं थी वो लिन का मुकाबला करने की बहुत कोशिश करता है और तब ही लिन की किक उसे उच्छाल कर दूर फैंक देती है उसकी साथ ही भी अपने बोस की ऐसी हाला देखकर डर जाते हैं लेकिन वो ने कहता है कि तुम याँ खड़े होकर किसका वेट कर रहे हो और जाओ और जाकर उसे अच्छा सबक सिखाओ वो चारों उसकी बात मानकर लिन को गेर लेते हैं और लिन उनसे लड़ने के लिए अपनी तलवार निकालता है तब एक थंडर चॉप का यूज करता है और इससे वो सब उड़ते हुए दूर जा गिरते हैं उनका लीडर भी डर कर अपनी शिल्ड एक्टिवेट कर लेता है और देखता है कि लिन की पावर का और बहुत ही स्ट्रोंग है जिसने मुबाई को भी उच्छाल कर दूर फैंट दिया ह उसे यकीन नहीं होता कि एक नए प्लेयर के पास ऐसी पावर कैसे आ सकती है और तबी वो लिन को अपनी ओर आते वे देखता है इस स्ट्रैक से उसकी शिल्ड तूट जाती है और वो भी अपने सात्यों की तरह डेर हो जाता है मुबाई बाग कर लिन को चेक करने आती है और अचानक लिन को होशा जाता है और वो सोचता है कि ना जाने मैंने कैसा सपना देखा है फिर वो लिन की ओर देखता है और तबी उससे मिलने पोनी वहां आता है और बताता है कि तुम पिछले तीन दिन से सो रहे थे लिन भी ये सुनकर जोक जाता है और तब पोनी कहता है कि इस पर लिन कहता है कि फिर तो मेरी अटैक और स्पीच्वल पावर भी डबल हो गई होगी और पोनी उससे एगरी करता है और कहता है कि जैसे जैसे तुम ग्रो करते जाओगे तुम्हारी पावर सोर बढ़ती जाएंगी लेकिन इसमें जादा एकसाइटिड होने वाली कोई ब आगे लिन उससे कहता है कि तुम्हारा वी आईपी प्रोग्राम तो बड़े काम की चीज है और मैं इसकी पावर को फिर से यूज़ करना चाहूंगा लेकिन पोनी उससे बताता है कि ये प्रोग्राम बस एक ही बार के लिए था और इसे दुबारा यूज़ करने के लिए त सुनकर लिन को बहुत गुस्षा आता है कि ये बात तुमने मुझे पहले क्यू नहीं बताई लेकिन पोनी कहता है कि पहले बताने से भी कोई फायदा नहीं था क्वैना इसके तुम सर्वाइब नहीं कर सकते। ये कहकर पोनी वहाँ से गायब हो जाता है और हम देखते हैं कि मुबाई भी नीन से जाग गई है वो लिन को सही सलामत देखकर बहुत कुछ होती है और भूल जाती है कि इस चक्कर में वो उसके बहुत करीब आ गई है लिन थोड़ा अनकमफरेबल फिल करता है और मुबाई भी अपनी गलती रिलाइस करके पीछे हट जाती है फिर वो लिन से उसकी नई पावर्स के बारे में पूछती है कि कैसे वो इतना घायल होने के बाद भी एकदम से ठीक हो गया और तब लिन उसे फायर पिल्स के बारे में बताता है और कहता है कि ये तो मैंने एक लकी ड्रो कहती है कि मैं अपने लिए खाना लेने जा रही हूं तब ये एक बार फिर पोनी वहां आता है और उसे कहता है कि वो तुम्हारी बातों पर कभी विश्वास नहीं करेगी क्योंकि मेरी दी हुई पावर्स बहुत ही यूनिक हैं वो कहता है कि तुमें उन्हें सरफ वही बता चाहता हूं और ये सुनकर पोनी कहता है कि उसके नाम के अलावा तुम जानते ही क्या हो तो फिर भला ये शादी वाली बात कहां से आ गई वो उसे वोन करता है कि मुबाई के पीछे कोई खतनाब गैंग लगा हुआ है और तुमें उससे साब्दान रहना चाहिए लेकिन ल इन अपनी स्किल से उनकी इंफोमेशन निकालता है कि ये एक लेवल वन के मॉंस्टर है और इनका अटैक है इनकी फ्लेम पावर मुबाई लिन से कहती है कि अभी अभी तो तुम होश में आए हो और तुमें इस तरह मॉंस्टर हंटिंग नहीं करनी चाहिए लेकिन लिन कहत है कि एक मर्द की काबलियत पर कभी शक नहीं करना चाहिए क्योंकि ये उसके लिए इंसल्ट के बराबर है और ये सुनकर मॉबाई को उस पर बहुत गुस्सा आता है फिर लिन आगे जाकर उन फ्लेम रैट से पंगा लेता है और वो गुस्से में उस पर अटैक कर देते हैं मॉबाई कहती है कि कैसा बेवकुफादमी है जो इतने सारे मॉंस्टर से एक साथ उलज रहा है लेकिन तब ही वो देखती है कि लिन ने अपनी पावर से उन सब को शौक कर दिया है फिर वो उन बाकी रैट्स की और बढ़ता है लेकिन वो सब डर कर वहाँ से भाग जाते है और लिन मरे हुए मॉंस्टर से उनकी पावर खीशने लगता है मॉबाई भी ये देखकर रिलेक्स हो जाती है लेकिन तब ये अचानक जमीन कापने लगती है और वो देखते हैं कि रैट्स अपने किंग को बुला कर लाएं है जिसका साइस बहुत ही बड़ा है लिन भी उस के हाथ से छूट जाती है फिर रैट किंग उस पर अपनी फ्लेम पावर का यूज करता है और इससे लिन का फेस और बाल दोनों जल जाते हैं और वो एक काटून की तरह लगने लगता है वो रैट्स भी उसका मजाक उड़ाने लगते हैं और ये देखकर लिन को बहुत गु करता है और कहता है कि अब तुमें रोस्ट होने से कोई नहीं बचा सकता होता भी बिल्कुल ऐसा ही है और जल्दी ही रैट किंग का खेल खत्म हो जाता है और लिन उसकी सारी पावर एब्जोब कर लेता है बाकी रैट्स ये देखकर भागने की सोचते हैं लेकिन लिन एक के करके उन्हें माट डालता है और मुबाई से कहता है कि देखा मैं कितना पावरफुल हूँ मुबाई उसका जलावा रूप देखकर हसने लगती है और तब लिन चुपके से पोनी से हेल्प मांगता है जो ड्रैट्स की अनरजी के बदले उसे फिर से ठीक कर देता है और बाई उससे कहती है कि अभी अभी तो तुमने इन ट्रैट्स को मारा है तो फिर और मॉंस्टर की क्या जरूरत है लेकिन लिन कहता है कि इससे मेरे दो फायदे होंगे एक तो मुझे पावर बूस्ट मिलेगा और दूसरा में धेर सारे स्पिरिट स्टोन कमा सकूँगा फिर ह हम उने कुछ और मॉंस्टर को मारते वे देखते हैं और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड भी खत्म हो जाता है तो दोस्तों इसका अगला पाट देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबानन ना भूले थैंक यू